गीता दीदी आपसे मेले में मिलकर बहुत अच्छा लगा मैंने डिजिटल डिवाइसों के बारे में वास्ता में बहुत कुछ सीखा है धन्यवाद रोहन ये मेरे लिए खुशी की बात है मैं जानता हूँ कि इंटरनेट आजकल बहुत उप्योगी है मेरी इच्छा है कि आप मुझे इंटरनेट के विशे में और सिखाने के लिए कुछ और समय निकाले हम मैं देखती हूँ मैं कल खाली हूँ कल मैं तुम्हारे घर जरूर आउंगी और इंटरनेट के बारे में सिखाऊंगी वाँ ये आपकी महनता है निश्चित रूप से मैं अपने घर पर आपका इंतजार करूँगा ठीक है तो कल मिलते हैं हाई दीदी प्रिपिय अंदर आईए मैं बहुत कुशी कि आप मेरे घर आईए मैंने वादा किया था अब मुझे अपना कंप्यूटर दिखाओ दीदी आपने खाता कि आज कल लगबग सभी जगा कंप्यूटर का प्योग किया जाता है और यह हमारे जीवन को और असान बना देता है या आप मुझे इंटरनेट की बारे में और अधिक बता सकती है बिल्कुल रोहन मैं तुम्हारी सहायता के लिए आज यहाँ हूँ पहले मुझे यह समझाने दीजिए कि इंटरनेट क्या है इंटरनेट विश्व व्यापी नेटवर्क है जो संसार भर के करोडों कम्प्यूटरों को जोडता है इंटरनेट विश्व भर के लोगों को संचार करने तथा सूचनाओं व आखडों का आदान प्रदान करने की अनुमती देता है इंटरनेट के द्वारा आप कोई सूचना या संदेश सेकिंडों में दुनिया भर में कहीं भी भेज सकते हैं मुझे इंटरनेट के कुछ अनुप्रयोगों के बारे में बताने दीजे इंटरनेट के विभिनिक शेत्रों में अनेकों उप्योग हैं, उनमें कुछ है संचार के मामलों में इंटरनेट का प्रयोग, इमेल के द्वारा संदेश भेजने वप्राप्त करने में होता है इंटरनेट विभिनिक शेत्रों में नौकरी की उपलब्धता के विशे में सूचनाय प्राप्त करने में सहायता प्रदान करता है लोग भावी नौकरी के लिए अपना संक्षिप्त जीवन व्रतांत ओनलाइन पहेच सकते हैं दुनिया भर में संग्रहित किताबें वो अन्य अध्यान सामगरी इंटरनेट के माध्यम से आसानी से खोजी जा सकती है नवीनितम, विश्वकोष, ओनलाइन उपलब्द हैं इंटरनेट हमें स्वास्थे वदवाई के क्षेत्र में बहुत जानकारी प्रदान करता है लोग विभिन रोगों के बारे में जान सकते हैं और सहायता प्राप्त कर सकते हैं कोई भी इंटरनेट का प्रेयोग परिटन स्थलों के विशे में जानकारी प्राप्त करने में कर सकता है इसका प्रेयोग चुटियों की यात्रा, होटल, ट्रेन वह हवाई जहास के आरक्षन में कराया जा सकता है इंटरनेट का प्रयोग कर ओनलाइन खरीददारी भी की जा सकती है मात्र खाते का विवरण उपलब्द कराकर आप लेंदेन कर सकते हैं आप अपने बिलों का भुकतान वबैंक संबंधी लेंदेन भी इंटरनेट के द्वारा कर सकते हैं इंटरनेट जोडने के लिए हमें कुछ यंत्र वफ नेटवर्ग सेवा प्रदाता की आवश्यक्ता होती है कि चाइल अप कनेक्शन, एकिकृत डिजिटल सेवा नेटवर्ग, इंटरनेट का सीधा उपियोग, डिजिटल सब्सक्राईबर लाइन Dial-Up Connection Dial-Up Connection इंटरनेट को जोडने के लिए टेलिफोन लाइन का प्रयोग करता है Computer modem का प्रयोग करता है और घर की phone line को इससे जोडता है इंटरनेट सेवा प्रदाता के modem के लिए एक call की जाएगी और link इंटरनेट का उप्योग करने के लिए सक्षम बनाया जाएगा यह इंटरनेट से जोडने का पहला तरीका है एकिकृत Digital Seva Network INSDN INSDN Dial-Up Connection की ही तरह है लेकिन यह इंटरनेट वो फोन के एक ही समय उप्योग करने की अनुमती देता है इसका प्रयोग करने के लिए आपको एक बाहरी मौडम की आवशक्ता होगी INSDN सार्वजनिक टेलीफोन नेटवर्क पर व्यापक बैंडविट्थ के Digital Seva Network प्रसारण को सक्षम बनाता है जिसका अर्थ है कि एक समय में अधिक डेटा भेजा जा सकता है इंटरनेट कनेक्शन को डायल करने या इंटरनेट में प्रवेश करने अत्वा किसी अन्य नेटवर्क की आवशक्ता नहीं होती है इस तरह प्रस्ताविट सेवाएं स्थाई बैंडविट्थ की उपलब्धता वक्कम विलंबता को सुनिश्चित करता है केबल इंटरनेट की तरह दीएसल या ब्राडबेंड उच्चगती इंटरनेट सेवाएं प्रदान करता है दीएसल तकनीक एक ही फोन लाइन पर इंटरनेट व बादचीत की सेवाएं बिना किसी एक को काटे एक साथ उपयोग करने की अनुमती देता है DSL इंटरनेट सेवाओं का प्रयोग मुख्यता, घरों वचोटे व्यापारिक संस्थानों में होता है DSL इंटरनेट सेवाएं केवल एक छोटे भौतिक दूरी तक ही काम करते हैं और जिनक्षेत्रों में स्थानिय टेलिफून का बुनियादी धाचा DSL तक्नीकी को सहारा नहीं देता, वहाँ काम नहीं करता है इंटरनेट से जोडने के लिए आपके कम्प्यूटर में तीन आधारभूत तत्वों का होना आवश्चक है मौडम, इंटरनेट सेवा प्रदाता और ब्राउजर मौडम एक यंत्र है जो कम्प्यूटर का डाटा प्राप्त करने वह भेजने की अनुमती प्रदान करता है यह यंत्र कम्प्यूटर के साथ जोडा जाता है इंटरनेट सेवा प्रदाता या ISP एक कमपनी है जो इंटरनेट सेवाएं उपलब्ध कराती है ब्राउजर एक सॉफ्टवेर है जो की सूचनाओं को खोजता है, प्रस्तुत करता है और संचालित करता है कुछ लोकप्रिय ब्राउजर हैं, मौजीला, फायरफॉक्स, गूगल क्रोम, सफारी आप इंटरनेट से जुड़ने के लिए तार अथवा बेतार तकनीक का प्रयोग कर सकते हैं कम्प्यूटर जो बेतार तकनीक का समर्थन करते हैं, उनमें वाइफाइ कार्ड होता है वाइफाइ कार्ड, कम्प्यूटर और नेट्वर्क के मध्य बेतार संचार को सक्षम बनाता है मेरे कुछ दोस्तों के पास मुबाइल पर इंटरनेट की सुविधा है, कोई मुबाइल पर इंटरनेट की सुविधा कैसे प्राप्ट कर सकता है? मोबाइल पर इंटरनेट सुविधा प्राप्त करने के लिए आपको निम्न चीजों की आवश्यक्ता होती है एक मोबाइल जो इंटरनेट का समर्थन करता हो एक मोबाइल फोन सेवा जो डेटा संचरन का समर्थन करती हो पोन पर इंटरनेट सेवाएं प्राप्त करने के लिए डेटा सेटिंग के साथ मोबाइल सेवा प्रदाता से खाता 2G, 3G व 4G नेटवर्क का प्रयोग 2G, 3G व 4G में G-Generation अर्थात पीड़ी को दर्शाता है G के पहले की उच्च संख्या अधिक सूचनाय भेजने वप्राप्त करने की उच्च क्षमता दर्शाती है अर्थात तार रहित नेटवर्क के माध्यम से उच्च दक्षता प्राप्त करने की क्षमता 2G नेटवर्क संकीन बैंड नेटवर्क पर आधारित होते हैं सिगनल डिजिटल प्रारूप में संचरित किये जाते हैं, जो नाटकिय रूप से कॉल की गुणवत्ता में सुधार वसंचार की जटिलताओं में कमिलाते हैं। 3G तीसरी पीड़ी का मुबाइल नेटवर्क लोकप्रिय हो गया है। इसने उप्योग करताओं को मुबाइल फोन वर टैबलेट पर इंटरनेट प्रियोग करने के योग्य बना दिया है। 3G नेटवर्क पर डेटा संचरन की गती 384 Kbps से 2 Mbps होती है। 3G नेटवर्क पर अधिक डेटा संचरन की अनुमती देता है। अतह यह वॉइस और वीडियो कॉल, फाइल संचरन, इंटरनेट सर्फिंग, ऑनलाइन टीवी, उच्च परिभाशा वीडियो, खेल खेलने के लिए सक्षम है। 3G उन उप्योग करताओं के लिए अच्छा विकल्प है, जो हमेशा इंटरनेट से जुड़े रहना चाहते हैं। पोरजी, चौथी पीड़ी का मोबाइल नेटवर्क के बारे में विश्वास किया जाता है कि यह भविश्य में और बहुत सारी मूलेवर्धित सेवाएं उपलब्ध कराएगा। सभी 3G की सुविधाओं के साथ-साथ यह डेटा संचरन को 1 GBPS से 100 MBPS के मध्य पून करने वाला माना जाता है। क्या आप मुझे दिखा सकती है कि मेरे मोबाइल में इंटरनेट कैसे सेट किया जा सकता है। बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें बताती हूँ कि कीपैड मोबाइल वो एंट्रॉइड मोबाइल में इंटरनेट कैसे सेट करते हैं। सावधानी से निम्नपदों का अनुसरन करो। कीपैड आधारित फोनों में इंटरनेट का प्रेयोग। पहले मैनू का चैन करें। फिर इंटरनेट अब होम पेज खोलने के लिए या तो होम का चैन करें। अन्यथा होम स्क्रीन पर शून्य को दबा कर रुकें। आगे वेब पता दर्ज करने के लिए गो टू एड्रेस ढूंडे और पता दर्ज कर ठीक चुने। इसके बाद वेब पता दर्ज करने के लिए पते पर जाने का चैन करें। और ठीक चुने। और फिर वेब खोजने के लिए खोज शब्द को दर्ज करें। और फिर खोज का चैन करें। सेवा से जुड़ने के बाद आप ब्राउजिंग शुरू कर सकते हैं। Wi-Fi सेटिंग देखने के लिए सेटिंग पर जाएं। सेटिंग वग कनेक्टिविटी का चैन करें, फिर Wi-Fi का चैन करें। जिस कनेक्शन से आप जुढना चाहते हैं, उसका चैन करें। यदि आवश्यक हो, तो पासवर्ट दर्ज करें। अंड्रोइट फोनों में इंट्रनेट सेट करने के लिए सबसे पہले अंड्रोइट स्मार्टफोन वग की सेटिंग मेनु पर खिसकें। यह किसी इंड्रोइड यंत्र पर अप मेनु के सेटिंग आउइकन के माध्यम से और कभी-कभी notification बार से किया जा सकता है अब settings menu में आप बेतार और network settings ढूंडे ज्यादा तर यंत्रों में अधिक या अधिक settings जो बटन उपलब्ध हो को चुने अब यदि आप बेतार वर network settings पर पहुँच जाते हैं तो आप दो तरीकों से जोड सकते हैं Mobile, Internet, Wi-Fi अथवा आप wireless और network settings विकल्प में more settings विकल्प चुन सकते हैं उसके बाद mobile network बटन पर क्लिक करें जहां पर mobile data check box पर चेक करेंगे जब उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका phone मोबाइल इंटरनेट से जोड जाएगा Android phoneों में भी Wi-Fi की सुविधा उपलब्ध है दी-दी उसे किस परकार जोडेंगे? बड़े आसानी से मैं तुम्हें दिखाती हूँ कि तुम कैसे Wi-Fi सेवाओं से जुडोगे सबसे पहले notification menu में उपलब्ध mobile Wi-Fi विकल्प को चुनोगे अब आपको उपलब्ध इंटरनेट नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी यदि आपके पास Wi-Fi नेटवर्क का विकल्प चुना हुआ है तो यह है अपने आप नेटवर्क से जोड जाएगा अन्यथा आपको वह Wi-Fi नेटवर्क चुनना पड़ेगा जिसे आप जोड़ना चाहते हैं यदि पास्वर्ट की आवशक्ता हो तो उसे दर्ज करें और Connect पर क्लिक करें Mobile Broadband तक्नीक जिसे Wireless Wide Area Network भी कहते हैं जो मोबाइल इंटरनेट से जुड़ने की सुविधा प्रदान करता है Mobile Broadband का प्रयोग करने के लिए आपको एक डाटा कार्ड और एक डाटा प्लान के साथ Mobile Broadband सुविधा प्रदाता की आवशक्ता होती है आप अपना उपकरण और डाटा प्लान प्राप्त करने के बाद Subscriber Identity Module SIM और SIM के लिए Mobile Broadband सुविधा का चालू होना सुनिश्चित करें जिसके चालू होने की सूचना आपको आपका Mobile प्रचालक अथवा उपकरण विक्रेता देगा प्रथम बार Broadband सुविधा संयोजित करने के लिए निम्नपदों का अनुसरन करें Notification area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने फोन के Mobile Broadband पर राइट क्लिक करें ततपश्चात Connect पर क्लिक करें यदि कहा जाए तो Access Point का नाम या Access String उपयोग करता का नाम वो पासवर्ट ताइप करें यदि आप किसी Auto Connect सेटिंग को बदलना चाहते हैं तो उसे बदलें फिर जारी रखें पर क्लिक करें Broadband का प्रयोग करके Internet सहयोजित करने के लिए Notification Area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने Mobile Broadband के नाम पर क्लिक करें फिर Connect पर क्लिक करें यदि आवश्यक हो तो अपने फोन के Mobile Broadband पिन टाइप करें फिर Enter दबाएं Broadband का प्रयोग करके Internet वियोजित करने के लिए Notification Area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने Mobile Broadband के नाम पर क्लिक करें फिर Disconnect पर क्लिक करें मैंने सुनाए कि कोई भी अपने स्मार्टफोन को लाप्टॉप से जोड सकता है क्या ये सही है दिदी? आप बिलकुल रोहन तुम स्मार्टफोन को लाप्टॉप से जोड सकते हो स्मार्टफोन वो लाप्टॉप को जोडने या टैथरिंग पर आपका स्मार्टफोन वास्तव में Wi-Fi, होट्सपॉट में परिवर्तित हो जाता है जिसे की आपका लाप्टॉप एकसेस कर सकता है इंड्रोइट फोन टैबलेट को लाप्टॉप से जोडने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहले वारलेस और नेटवर्क सेटिंग मेन्यो पर जाएं कुछ फोनों में वारलेस होट्सपॉट बनाने के लिए एप्स मेन्यो में एप होते है अब जोडने वाले वहनिये होट्सपॉट या इसी तरह के किसी विकल्प पर क्लिक करें आगे वहनिय होट्सपॉट या इसी तरह के किसी विकल्प को चालू करो और नेटवर्क का नाम सेट करो और अथवा पास्वर्ड सेट करो तब दाएं हाथ पर सबसे नीचे दिये हुए वारलेस नेटवर्क को वारलेस नेटवर्क के माध्यम से अपने लैपटॉप के नेटवर्क से जोड़े इंटरनेट के बारे में सीखना दिलचस्प नहीं था अब हम लोग मज़िदार गतिविदी में भाग लेंगे दिदी के आप जानती है के हम इंटरनेट पर कुछ जूनते समय हाइपर लिंक के सामने www क्यो लिखते हैं? www का अर्थ वर्ल्ड वाइड वेब होता है वर्ल्ड वाइड वेब? मैंने इसके विशे में बहुत सुना है क्या आप इसके बारे में और बता सकती है? जरूर रोहन मैं बताती हूँ कि वर्ल्ड वाइड वेब क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब www वर्ल्ड वाइड वेब का प्रतीक है वर्ल्ड वाइड वेब में वेब उपसमुच्चे है ना कि उसका पर्याए वेब पन्नों से मिलकर बनता है जिन तक वेब ब्राउजर का उपयोग कर पहुचा जा सकता है Telnet, FTP, Internet Jua, Internet Relay Chat, IRC और E-mail सभी Internet का अंग है लेकिन यह सब Worldwide वेब का अंग नहीं है Hypertext Transfer Protocol एक विदी है जिसका प्रयोग वेब पन्नों को आपके कम्प्यूटर को स्थानांत्रित करने में किया जाता है Hypertext के साथ शब्द या वाक्यांश दूसरी वेब साइट के साथ संपर्क बनाए रख सकते हैं Worldwide वेब के अंग हैं Web Server, Web Browser, Web Page, Website, Web Address Web Server एक पदती है जो इंटरनेट पर अंतिम उप्योग करता तक विशेवस्तू या सेवाओं को उपलब्द कराता है Web Servers वे कम्प्यूटर हैं जो वेब पेजों को उपलब्द कराते हैं प्रतेक Web Server का एक IP, पता वर डोमेन नाम होता है उदाहरन के लिए यदि आप अपने ब्राउजर में दर्ज करते हैं कि यह है एक Web Server जिसका डोमेन नाम Google.com को निवेदन भेज देता है Web Browser एक Software अनुप्रयोग है जिनका प्रयोग World Wide Web पर ढूनने, पुनर प्राप्त करने, विशेवस्तूं को प्रदर्शित करने में होता है इसके अतिरिक्त इसमें Web, फोटूएं, वीडियो वा अन्य फाइलें आती हैं जैसे कि ग्रहक सेवक मॉडल, कम्प्यूटर पर चलने वाला Web Browser एक ग्रहक है जो Web Server से संपर्क कर सूचना के लिए निवेदन करता है Web Server सूचनाएं वापस Web Browser को भेज देता है जो परिनामों को कम्प्यूटर पर दर्शाता है अत्वा उन डिवाइस पर दिखाता है जो ब्राउजर को सहारा देते हैं Web Page वह हैं जिनसे World Wide Web बनती है यह दस्तावेज, HTML, Hypertext, Markup, Language भाशा में लिखे जाते हैं और आपके ब्राउजर के द्वारा अनुवादित किये जाते हैं Web Page या तो स्थेतिक अत्वा गतिक हो सकते हैं स्थेतिक प्रिष्ट प्रतेक बार खोले जाने पर एक ही विशेवस्तू दर्शाते हैं गतिक प्रिष्ट प्रतेक बार खोले जाने पर अलग-अलग विशेवस्तू दर्शाते हैं ये प्रश्ट आदश रूप से भाशा जैसे PHP, Perl, ASP या JSP में लिखे जाते हैं वेब साइट प्रश्ठों का संकलन है एक वेब पेज एक प्रथक HTML दस्तावेज है वेब साइट एक दूसरे से संबंदित प्रश्ठों का संकलन है सामाने तह यह या तो एक ही विशय पर या आपस में बहुत ही मिलते जुलते विशय उपर होते हैं वेब साइट खोलने पर जो पहला पन्ना दिखाई पड़ता है उसे होम पेज कहते हैं वेब पता पते की ऐसी पंक्ती है जिसमें एड्रेस प्रोटोकोल, डोमेन नेम तथा फाइल पाथ होता है सामाने तह इंटरनेट पर इसका प्रयोग वेब प्रिष्ट, चित्र या अन्य दस्तावेजों के पते का विशेश उलेख करने के लिए किया जाता है वेब प्राउजर उपियोगी अनुप्रयोग हैं जो वर्ल्ड वाइड वेब सूचनाओ को ढूंडने के लिए बनाए गए हैं डाउनलोड, बुक मार्क और पासवर्ड प्रबंधन वेब प्राउजर के सामाने लक्षन है इसमें क्रियाएं जैसे स्पेलिंग चेक, सर्च इंजिन टूल बार, टाब्ड ब्राउजिंग, एडवर्टीजमेंट, फिल्ट्रिंग और HTML, एक्सेस बटन, पॉप अप और ब्लॉकिंग होती है अब हम विभिन प्राकार के वेब ब्राउजर के बारे में सीखते हैं विभिन प्राकार के वेब ब्राउजर हैं, Internet Explorer, Firefox, Chrome, Opera, Safari Internet Explorer, Microsoft द्वारा तयार किया गया और Microsoft Windows के औरिंटिंग सिस्टम के सहाईक पैकेज के रूप में 1995 में लाया गया यह विश्व भर में सरवादिक प्रयोग होने वाला ब्राउजर है यह ब्राउजर ओनलाइन संचालन अच्छा होने के साथ साथ त्वरित खोज की शंकाओं और गतिमान संरक्षा तक्नीक के लिए भी अच्छा है Firefox Mozilla से प्राप्त किया गया ब्राउजर है और वहें इंटरनेट पर दूसरा सबसे प्रसिद्ध प्राउजर है किया आप अपने कंप्यूटर पर Firefox का प्रयोग नहीं करती हैं दीदी? हाँ यह वही है जो मैं अपने कंप्यूटर में प्रयोग कर रही हूँ Google Chrome Google द्वारा विक्सित एक वेब ब्राउजर है यह अति सुक्ष्म आकरती को परिश्कृत तकनीक के साथ मिलाता है जिससे वेब तेज, सुरक्षित वा आसान हो जाता है Opera Software ने 1996 में Opera ब्राउजर का विकास किया Opera अन्य ब्राउजरों से छोटा है और ज्यादतर अन्य ब्राउजरों से बहुत तेज काम करने वाला है यह तेज है और यह कीबोर्ड, कई Windows, Zoom functions वह अन्य के साथ आसानी से चलता है यह Java वह Java रहित दो रूपों में मिलता है इंटरनेट पर आने वाले नए लोगों के लिए आदर्श ब्राउजर है Safari ब्राउजर Apple INC द्वारा विकसित किया गया है और Mac OS X में शामिल है यह सबसे पहले जनवरी 2003 में Public Beta के नाम से जारी किया गया था यह वेब ब्राउजर सभी नवी नतम तक्नीकों जैसे XHTML, CSS2 आदी का समर्थन करता है तीदी, अब मुझे दिखाईए कि वेब ब्राउजर कैसे खोले ठीक है रोहन, वेब ब्राउजर खोलने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करो Start बटन पर क्लिक करो All Program पर जाओ और किसी एक ब्राउजर पर क्लिक करो Browsing Window दिखेगी सामाने तव, वेब ब्राउजर निम्न में विभाजित होते हैं Title Bar, वेब पेज व, वेब ब्राउजर का नाम दिखाता है इसमें तीन विंडो बटन होती हैं Minimize, Restore Button या Maximize और Band Address Bar में उस वेब साइट का नाम अथवा URL जिसे आप खोजना चाहते हैं लिखें इसमें Go या Refresh और Stop बटन होता है Go बटन वेब पेज या वेब साइट को लोड करने में आपकी सहायता करता है Refresh बटन आपको वेब पेज को पुनह लोड करने में मदद करता है और Stop बटन Explorer द्वारा चलाई जा रहे किसी भी अनुप्रयोग को रोकने में मदद करता है Address Bar के Buy और Back वो Forward बटन होते हैं ये बटन आपको हाल ही में चलाई गई पीछे की और आगे की वेब साइट पर जाने में मदद करते हैं Menu बार पर कई विकल्प होते हैं जैसे File, Edit, View, Favorite, Tools और Help Web Page क्षेत्र वह क्षेत्र है जहां पर वेब साइट या वेब पेज दिखते हैं Status Bar वेब साइट वेब पेज की प्रगती या स्थिती के बारे में Waiting, Loading या Done दिखा कर बताता है Search Engine वह वेब साइटे हैं जिनका उदेश उस वेब साइट को ढूंडना है जिसे सूचना पाने के लिए ढूंड रहा है किन्तु उसके पास उस वेब साइट का विशिष्ट पता उपलब्ध नहीं है कुछ प्रसिद्ध सर्च इंजिन जैसे Google, Yahoo, MSN है Google सबसे प्रसिद्ध सर्च इंजिन है SEs वेब सर्फ करने के लिए जिन इलेक्ट्रोनिक यंत्रों का प्रयोग करते हैं उन्हें रॉबर्ट या स्पाइडर कहते हैं वह www के साथ मांगी गई सूचना को ढूंडने के लिए इंटरनेट में चारों तरफ खुंगते हैं मल्टी या मेटा SE का अर्थ है कि आपके e-word को खोजने में एक से अधिक SEs लगे हैं Google और Bing इसके उदाहरण है निर्देशी का वेब साइट की डारेक्टरी का उप्योग करती है जो की हाथों से जाची वह उनमें उपलब्ध सूचना के अनुसार वर्गी कृत की जाती है याहू डारेक्टरी SE का उदाहरण है सर्च इंजन इंटरनेट पर सूचना ढूंडने के ओजार है सर्च इंजन वेब प्रिष्टों की तरह के हैं और उनको भी वेब प्राउजर का प्रयोग कर खोलना पड़ता है साधारणता सर्च इंजन एक शब्द या शब्दों के समूह या विशे पर आधारित होते हैं इन शब्दों या मुहावरों को की वर्ड्स कहते हैं सर्च इंजन का प्रयोग किये जाने वाला सर्च इंजन है का प्रयोग करते हुए किसी चीज को खोजने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहला वेब ब्राउजर को चालू करें तब एड्रेस बार या लोकेशन बार पर यह टाइप करें मानिये यदि आप ग्रामीन भारत में स्कूलों की सूचना चाहते हैं तो नीचे दर्शाय गए कीवर्ड टाइप करें स्कूल्स इन रूरल इंडिया अब खोज शुरू करने के लिए सर्च बटन पर क्लिक करें अत्वा एंटर बटन दबाएं दिखाए गए लिंकों की सूची देखें जिनके साथ प्रतेक वेबसाइट का संक्षिप्त विवरन भी दिखेगा सुसंगत लिंक पर क्लिक करें यदि आप किसी और विशे पर सूचना खोजना चाहते हैं तो सर्च इंजिन के होम पेज पर जाने के लिए बैक बटन पर क्लिक करें अब जो सूचना आप खोजना चाहते हैं उसके कीवर्ड टाइप करें फिर सर्च बटन पर क्लिक करें विभिन वेबसाइटों के लिंक दिखेंगे सुसंगत लिंक का चैन करें और वांचित सूचना पढ़ें यदि आपको कोई लिंक रोचक लगे और आप उस पर दुबारा जाना चाहते हूं तो उस पेज को आप बुक मार्क बना सकते हैं फिर ब्राउजिंग विंडो से बाहर जाने के लिए आप सबसे उपर दाएं कोने पर क्लोज बटन दबाएं अब रोहन मैं चाहती हूं कि सर्च इंजन का प्रयोग करने का प्रयास स्वैम करो बिल्कुल एवल यह बताईए कि क्या खोजना है ठीक है गूगल का प्रयोग कर ग्रामीन भारत में कम्प्यूटर शिक्षा खोजो अब तुम इंटरनेट के विशे में बहुत कुछ जानते हूं चलो अब हम मजेदार गतीविधी में भाग लेते हैं प्रतेक प्रश्न के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयाज सही नहीं है रिप्या पुनह प्रयाज करें सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा करू